हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। व्यूअर्स, इस तरह के जो पीलर या कटर और इस तरह की फ्रूट काटने वाली, छीलने वाली छुरी जो है सभी घरों में इस्तेमाल होती है। इन छुरी और पीलर के आगे छोटे-छोटे ऐसे दांत से बने होते हैं। ये भी जो है टाइम के साथ-साथ जो है वो आगे से तेज़ नहीं रहते और थोड़े से कुंद हो जाते हैं। तो इनको तेज़ करने के लिए हम इनको दूसरे तरीके से, जिस तरह हम प्लेन छुरी को तेज़ करते हैं उस तरह नहीं कर सकते। इसके लिए बहुत आसान तरीका है। हमने जो है वो स्टील वूल या जो हमारी कूची होती है बर्तन साफ़ करने वाली वो लेनी है और इस तरीके से छुरी और कटर को इसके ऊपर रगड़ना है। आप बार बार छुरी को उलट कर इसको दो से चार बार रगड़ेंगे तो ये तेज़ हो जाएगी। इसी तरीके से जो कटर है इसको पकड़कर इस तरीके से जैसे हम बर्तनों को साफ़ करते हैं सेम इसी तरीके से आपने स्टील वूल या कूची को इसके ऊपर फेरना है। थोड़ी ही देर में ये कटर जो है इसके जो दांत है वो बिल्कुल तेज़ हो जाएंगे और ये बहुत अच्छे तरीके से जो भी सब्ज़ी फ्रूट है उसको पील करेगा। चलते हैं अगली टिप की तरफ। व्यूअर्स, आजकल जो है वो बनाना का मौसम है। हम सभी अपने घरों में केले एक ही दफ़ा ला कर रखते हैं क्योंकि ये काफ़ी सस्ते पड़ते हैं, लेकिन ये काफ़ी दिनों तक अगर रखने हों तो ये ख़राब होने लगते हैं। तो इसके लिए बहुत सिंपल सी एक टिप है, आपने एल्यूमिनियम फ़ॉइल लेना है। अगर एल्यूमिनियम फ़ॉइल नहीं है तो आप क्लिंग रैप या शॉपर ले सकते हैं और इस तरीके से जो इनके केलों की सिरे वाली साइड है जहाँ से ये जुड़े होते हैं वहाँ पर आपने इसको लपेट कर केलों को रख देना है। केलों को फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, उससे केले जल्दी ख़राब हो जाते हैं। आपने इसी तरीके से इनको अपने किचन में बाहर ही रख दें तो ये बहुत दिनों तक ताज़ा रहेंगे और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। व्यूअर्स, आजकल जो है हमारी ज़िंदगी में शॉपर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है क्योंकि हम जब भी दुकान से कोई भी चीज़ लेकर आते हैं, मार्केट से लेकर आते हैं सामान वगैरह, वो सभी हमें इस तरह के प्लास्टिक शॉपर्स में मिलता है। हम इनको इस्तेमाल के बाद जो है वो फेंक देते हैं, जिससे हमारे जो है माहौलियाती आलूदगी जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही है क्योंकि शॉपर जो है वो बिल्कुल भी जो है वो गलता नहीं है मिट्टी में, चाहे सौ साल भी पड़ा रहे। तो इसके लिए बहुत बेहतरीन सी टिप है। टिश्यू पेपर हम सभी लाते हैं, जब वो ख़त्म हो जाते हैं तो उनका जो डिब्बा होता है बॉक्स हम फेंक देते हैं, लेकिन आप इनको रखने के लिए टिश्यू बॉक्स का इस्तेमाल कर सकती हैं। आपने तमाम शॉपर्स जो हैं वो इस तरीके से टिश्यू बॉक्स के अंदर भर के रख लेने हैं। एक तो ये इस तरह पड़े हुए बुरे भी नहीं लगते, बहुत नीट लगता है। और दूसरे आप एक या दो शॉपर अपने बैग में रख के मार्केट ले जाएं, अगर हो सके तो ऐसी चीज़ें जो आप इनमें डाल कर ला सकती हैं वहाँ से ले आएँ, ताकि आप बहुत ज़्यादा शॉपर का इस्तेमाल ना करें घरों में, ताकि हमारे जो है माहौलियाती आलूदगी है वो कम हो सके, आप इनको रिसाइकल कर सकें। तो कैसी लगी ये टिप्स ज़रूर बताइएगा।
क्योंकि इससे जो है वो बहुत अच्छे तरीके से हम इनको रिसाइकल कर सकते हैं। व्यूअर्स, अगली टिप की तरफ चलते हैं। हम अपने घरों की सफाई जो है डस्टिंग वगैरह रोज़ाना ही करते हैं। कुछ चीज़ों की सफाई लाजमी करनी चाहिए daily बेसिस पर, क्योंकि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं। जैसे कि जो है चार्जर वगैरह, ये भी एक रूटीन का हिस्सा है, हम इनको रोज़ाना ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये कभी पड़े पड़े बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं। इनको हाथ लगने से इनके ऊपर मैल वगैरह लग जाती है। तो आपने कोलगेट लेना है जो वाइट वाला होता है और थोड़ा सा अपने हाथ के ऊपर लेकर इस तरीके से इसकी वायर के ऊपर जो केबल होती है उसके ऊपर इस तरीके से लगाएं। बस हल्का हल्का ही हमने इसको लगाना है, बहुत ज़्यादा भर के नहीं लगाना। आप थोड़ा सा निकालेंगे तो वो पूरी वायर के ऊपर लग जाएगा। अब हमने कोई साफ़ कपड़ा या तौलिया ले लेना है और इस तरीके से इसको रगड़ते हुए हमने साफ़ कर लेना है। ये आपके सामने ही साफ़ हो रही है। आप एक से दो बार इस तरीके से साथ साथ ही इसको रगड़ते जाएं। ये बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से इसके ऊपर से जितने भी मैल वगैरह है, जितना भी गंद लगा हुआ है, इसके ऊपर मट्टी लगी हुई है, वो सारी एक ही दफ़ा में उतर जाएगी और आपकी जो केबल है बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। क्योंकि इस तरह से हम रोज़ाना ही इसको हाथ लगाते हैं तो इससे बहुत ज़्यादा जर्म्स वगैरह लग जाते हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा इसके ऊपर से मैल उतर रहा है। आपने इसको पानी से धोना नहीं है, क्योंकि इसके अगर हम इसको गीला करेंगे तो शॉर्ट सर्किट वगैरह होने का ख़तरा होता है। सिर्फ हमने इसी तरीके से साफ़ कर लेना है। इसी तरीके से जो हमारा चार्जर है उसको भी हमने थोड़ा थोड़ा जो है वो Toothpaste लगाना है और इस तरीके से रगड़ना है। आप देखेंगे कि बिल्कुल अच्छे तरीके से एक ही बार में सारी मैल उतर रही है। हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही, ना ही बहुत ज़्यादा रगड़ना पड़ रहा है। बस हल्के हाथों से आप इसको मसलते जाएं। ये देखें एक मिनट में ही ये बहुत अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएगा और हमें इसको गीला नहीं करना है बिल्कुल भी। इस तरीके से साफ़ करने के बाद अब हम जो है वो इसको टिश्यू की मदद से साफ़ कर लेंगे ताकि जितना भी एक्स्ट्रा इसके ऊपर Toothpaste लगा हुआ है वो साफ़ हो जाए और जो हमारा चार्जर है वो बिल्कुल खुश्क हो जाए। आप देखें कि ये कितना ज़्यादा मैला था और अब जो है Toothpaste की मदद से ये कितने अच्छे तरीके से साफ़ हो चुका है। व्यूअर्स, आप भी इस टिप को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपके भी बहुत ज़्यादा ये टिप काम आने वाली है। चलिए चलते हैं अगली टिप की तरफ। इस तरह के टूथब्रश हम सभी के घरों में होते हैं। हम दो तीन माह इनको इस्तेमाल करते हैं और फिर हम नया टूथब्रश ले आते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अरसा तक इनको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अपने टूथब्रश को दो से तीन माह बाद ज़रूर चेंज करना चाहिए। आज मैं आपको इस टूथब्रश की मदद से इसको भी रिसाइकल करने का तरीका बताऊंगी। हम बहुत अच्छा सा इससे टूल बना सकते हैं। हम बहुत सारी चीज़ों के लिए इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। हम इसको हेयर कलर वगैरह अगर कोई लगाता है तो इसकी मदद से भी हम हेयर कलर वगैरह लगा सकते हैं और छोटी-छोटी जगहों की सफाई भी कर सकते हैं। हमने एक टूथब्रश के सिरे को इस तरीके से काट दिया है। हमने वो टूथब्रश लेना है जिसकी बैक साइड पे इस तरह से सुराख हो। अब हमने मास्क ले लेना है और जो मास्क के अंदर इलास्टिक होता है वो एक साइड से हमने इलास्टिक निकाल लेना है।
ये बहुत ज़बरदस्त सा हम घर में ही टूल बना लेंगे जिससे हम ये प्लास्टिक बाहर नहीं फेंकेंगे और घर में ही हम इसको रिसाइकल कर सकते हैं। आपने इस तरीके से ये डोरी इसके अंदर डालनी है और इसको गिरा लगा लें। अब ये हम एक टूल हमारा बन चुका है। ये हम शलवार में इलास्टिक वगैरह डालने के लिए, अज़ारबंद डालने के लिए इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। व्यूअर्स, कैसी लगी आज की वीडियो ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा।